Welcome dear students, all rounder BSS के बेहतरीन से प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। स्टूडेंट, एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आया हूं 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आइए शुरू करते हैं 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन के अपने हल को। तो हमारा पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर ये रहा, आइए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पांच, सात, दो और आठ अंकों से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योग बताना है। तो देख लेते हैं सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो ये हो जाएगी आठ, सात, पाँच और दो। सबसे छोटी संख्या दो, पाँच, सात, आठ, इनका योग बताना है, जोड़ लेते हैं। आठ और दो दस, हासिल लगा एक, सात और पाँच बारह और एक तेरह, सात और पाँच बारह और एक तेरह, हासिल लगा एक, आठ और दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह हजार तीन सौ तीस, यानी कि बी, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। B is the right option. ठीक है, आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन, x के 90% का 5% 180 है, तो x का मान निकाल लेते हैं। तो का का मतलब होता है गुणा और प्रतिशत का मतलब होता है बटे सौ। का का मतलब गुणा, पाँच गुणा हंड्रेड कितना है ये 180 है। तो करते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हुआ, तो x का मान कितना होगा 180। तो तीन जीरो ऊपर है, नीचे है तो तीन जीरो ऊपर आ जाएंगे, बटे नौ गुणा पाँच। नौ से काटेंगे नौ दूनी अट्ठारह बीस, पाँच से काटेंगे पाँच चौका बीस, यानी कितनी आएगा x का मान चार हजार, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। B is the right option. का का मतलब होता है गुणा और प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे सौ। मान रख दीजिए, बड़ी आसानी से आप निकाल सकते हैं। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन, आइए देखते हैं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। प्रत्येक पंक्ति, स्तंभ और विकर्णों का योग समान है, तो ए बी सी डी का मान ज्ञात कर दे। तो सबसे पहले योग निकाल लेते हैं। योग तो यहां से निकल जाएगा। योग कितना है, सात प्लस दो प्लस तीन, यानी कि बारह। सबसे पहले हम किसका मान निकाल सकते हैं, सबसे पहले हम ए का मान निकाल सकते हैं। देखना ए का मान कैसे निकालेंगे। ए का मान इस पंक्ति से निकाल सकते हैं। तो ए प्लस जीरो प्लस सात बराबर योग कितना है बारह, तो ए बराबर कितना हो जाएगा बारह माइनस सात, यानी ए का मान हो जाएगा पाँच। अब हम बी का मान निकाल सकते हैं, कैसे निकालेंगे बी का मान, आइए देखते हैं। पहले डी का मान निकालते हैं। तो डी का मान कैसे निकाल सकते हैं, यहां से निकाल सकते हैं।
ए प्लस छः प्लस डी, सबका योग कितना है? बारह। ए का मान कितना है? पाँच, पाँच प्लस छः प्लस डी बराबर बारह, तो ग्यारह प्लस डी बराबर बारह, तो डी का मान कितना हो जाएगा? बारह माइनस ग्यारह, यानी डी का मान हो जाएगा वन। डी का मान वन आ गया। अब हम क्या करें? अब हम बी का मान निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं? आइए देखिए, ये पेन यूज कर लेते हैं। ये विकर्ण का मान भी बराबर है, तो d plus B plus seven, d plus B plus seven का मान कितना हो जाएगा? बारह। डी का मान कितना है? एक, तो one plus B plus seven बराबर बारह, तो बी प्लस आठ बराबर बारह, तो बी का मान हो जाएगा बारह में से आठ गया चार, बी का मान आ गया चार। ए का मान आ गया, बी का मान आ गया, इसी से निकाल सकते हैं। ए का मान कितना है? पाँच, तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया। ए का मान पाँच, बी का मान चार, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया, तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो गया। ए का मान पाँच, बी का मान चार, सी का मान आठ होगा और डी का मान एक, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। हम सी का मान भी क्या निकाल सकते हैं? यहां से निकाल सकते हैं सी का मान, दूसरा पेन ले लेते हैं, यहां से निकाल सकते हैं। B plus C plus zero बराबर बारह, बी का मान कितना है? बी का मान चार है, तो चार प्लस सी बराबर बारह, तो सी का मान कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा। तो ए बी सी डी हम सबका मान निकाल सकते हैं इस मदद से, ठीक है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में आप सबसे पहले देखो कि टोटल योग कितना है, कुल योग कितना है, और फिर हम अपना देख लेंगे कि कैसे ये निकाल सकते हैं, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है ये? बारह सेबों और आठ अमरूदों का मूल्य छिहत्तर रुपए है, तो छह सेबों और चार अमरूदों का, यह बहुत आसान है। बारह सेब, बारह सेब प्लस आठ अमरूद का मूल्य कितना है? आप कहेंगे छिहत्तर रुपए। तो छह सेब प्लस चार अमरूद का मूल्य, अगर आप ध्यानपूर्वक देखें, अगर ऊपर वाली ये वाली पहली वाली स्टेटमेंट को अगर दो से भाग कर दिया जाए, दाहिने हाथ, दाएं बाएं हाथ को बाएं हाथ की तरफ दो से भाग कर दिया जाए तो कितना आएगा? छह सेब और चार अमरूद। तो दाहिने को भी दो से भाग कर दो, तो अठहत्तर बटे दो, दो तिया छह, दो ने अठारह, तो कितना होगा? थर्टी नाइन, छिहत्तर रुपए है, गलत लिख दिया, छिहत्तर रुपए है। तो छिहत्तर को दो से भाग कर दो, दो तिया छः, दो अट्ठे सोलह, यानी कि अड़तीस रुपए आ जाएगा। यानी कि ए ऑप्शन क्या होगा हमारा, बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, A is the right option. ठीक है, आगे बढ़े, अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन, एक महिला और उसकी बेटी की औसत आयु 25 वर्ष है, उनकी आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है, तो 9 वर्ष बाद उनकी आयु, तो औसत आयु 25 है, दो ही लोग हैं, तो कुल आयु कितनी होगी? आप कहेंगे 50 होगी। तो कुल आयु महिला और उसकी बेटी की कुल आयु, आप कहेंगे कुल आयु होगी, महिला और बेटी दो लोग हैं तो कुल आयु होगी आप कहेंगे 25 गुणा दो यानी कि 50 वर्ष। इन दोनों का अनुपात कितना है? सात अनुपात तीन, तो महिला क्या अनु-, क्या मान लें, महिला मान लें आप सात एक्स और बेटी, बेटी का मान लें आप तीन एक्स, तो दोनों का योग कितना है? 50 वर्ष। तो दस एक्स बराबर पचास, तो एक्स बराबर पाँच। तो महिला की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी? सात गुणा पाँच पैंतीस, और बेटी की कितनी होगी? तीन गुणा पाँच पंद्रह। ये हो गए। अब नौ वर्ष बाद, नौ वर्ष बाद महिला की आयु कितनी हो जाएगी? पैंतीस प्लस नौ, तो कितनी हो जाएगी? पाँच, यानी कि चवालीस। और बेटी की कितनी होगी? पंद्रह प्लस नौ, कितना हो जाएगा? चौबीस। दोनों का अनुपात तो चवालीस बटे चौबीस, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो, दो दूनी चार, दो छंग बारह और दो ग्यारह, यानी कि ग्यारह बटे छः, यानी कितना अनुपात आ जाएगा? ग्यारह अनुपात छः। कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छंग बारह, दो एकम दो, दो एकम दो, तो ग्यारह बटे छः। तो नौ वर्ष बाद उन दोनों की आयु का अनुपात कितना होगा? आप कहेंगे ग्यारह अनुपात छः। कौन सा ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन सही है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन, ये तो आसान सा क्वेश्चन है, आइए देख लेते हैं। देखो पंद्रह पचास बटे चालीस का मान कितना दे रखा है? आप कहेंगे अड़तीस दशमलव सात पाँच। तो हमें किसका निकालना है? पंद्रह दशमलव पचास बटे चार, पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, तो इसको क्या लिख सकते हैं? पंद्रह पचास बटे चालीस गुणा दस। ठीक है, अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो इसका मान हमें दे रखा है कितना दे रखा है? अड़तीस दशमलव पिछहत्तर, यानी कि अड़तीस दशमलव पिछहत्तर बटे दस, ठीक है। तो कितना आंसर आएगा? तीन दशमलव आठ सात पाँच, तीन दशमलव आठ सात पाँच। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? आप कहेंगे बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसका आंसर कितना होगा? तीन दशमलव आठ सात पाँच, यानी कि बी ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन, भाग के प्रश्न में यदि भाजक पैंतीस, भागफल पंद्रह, शेषफल सात हो तो भाज क्या होगा? बहुत आसान है, भाज को एक्स मान लो। पैंतीस है भाजक, भागफल पंद्रह है और शेषफल कितना है? सात है। कैसे करेंगे? इन दोनों की गुणा करेंगे, पैंतीस गुणा पंद्रह और प्लस क्या कर देंगे? सात कर देंगे। आइए पैंतीस और पंद्रह की गुणा करते हैं, पचम पच्चीस हासिल लगा दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, पाँच और तीन पाँच, सात और पाँच बारह, हासिल लगा एक, तीन और चार पाँच सौ पच्चीस। तो x का मान कितना होगा? पाँच सौ पच्चीस प्लस सात, यानी x का मान कितना होगा? पाँच सौ बत्तीस। कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी ऑप्शन। आप कहेंगे हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, C is the right option. और संख्या क्या होगी? आप कहेंगे संख्या होगी पाँच सौ बत्तीस, वो संख्या होगी, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आठवां क्वेश्चन, एक दुकानदार ने 25 प्रति दर्जन की दर से तीन दर्जन पेंसिल खरीदी, यदि वह उन्हें तीन रुपए प्रति पेंसिल की दर से बेचता है तो उसे कितना लाभ होगा? तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, हम देख लेंगे वो खरीद कितने की रहा है। पच्चीस रुपए प्रति दर्जन की दर से तीन दर्जन पेंसिल खरीदी, यानी कि तीन दर्जन पेंसिल, तीन दर्जन पेंसिल उसने कितने की खरीदी? तीन गुणा पच्चीस, यानी कि पिछहत्तर रुपए में खरीदी है। तीन दर्जन का मतलब छत्तीस पेंसिल, छत्तीस पेंसिल कितने रुपए खरीदी? पचहत्तर रुपए की। ये तो क्रय मूल्य हो गया। विक्रय मूल्य कितना है? तीन रुपए प्रति पेंसिल की दर से बेचता है, यानी कि छत्तीस पेंसिल है, तीन रुपए प्रति पेंसिल की दर से बेचता है। तो विक्रय मूल्य कितना होगा? आप कहेंगे छत्तीस गुणा तीन, यानी कि अट्ठारह, तीन तीन नौ और एक दस, यानी कि एक सौ आठ रुपए में बेच दी। पचहत्तर रुपए में खरीदी, एक सौ आठ रुपए में बेच दी। लाभ कितना होगा? आप कहेंगे लाभ होगा विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यानी कि एक सौ आठ माइनस पचहत्तर, आठ में से पांच गया तीन, दस में से सात गया तीन, यानी तैतीस रुपए का उसे लाभ हुआ, तैतीस रुपए का लाभ हुआ। तो कौन सा ऑप्शन सही है? बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, तैतीस रुपए का उसे लाभ होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
नौवां नंबर क्वेश्चन, एक बस सुबह आठ बजकर पंद्रह बजे दिल्ली से भोपाल के लिए रवाना हुई, सात घंटे पैंतीस मिनट का समय लगा, कितने बजे पहुंची? तो सबसे पहले सात घंटे जोड़ते हैं। आठ बजकर पंद्रह मिनट में सात घंटे जोड़ोगे तो नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह का मतलब होता है तीन, यानी कि तीन बजकर पंद्रह मिनट, यानी कि सात घंटे जोड़ोगे। आठ बजकर पंद्रह मिनट में सबसे पहले आप जोड़ो सात घंटे, पैंतीस मिनट बाद में जोड़ेंगे, सात घंटे जोड़ो। आठ बजकर पंद्रह मिनट में आप सात घंटे जोड़ोगे तो कितने बजेंगे? आठ और सात पंद्रह, यानी कि तीन बज गया। कितने बज गया? तीन, यानी कि तीन बजकर पंद्रह मिनट। अब कितने मिनट जोड़ो? पैंतीस मिनट, यानी कि तीन पंद्रह में पैंतीस और मिनट और जोड़ दो। तीन पंद्रह में, तीन पंद्रह में पैंतीस मिनट और जोड़ दो, तो पंद्रह मिनट में पैंतीस मिनट जोड़ोगे तो कितना होगा? पचास मिनट। तो कितना होगा? तीन बजकर पचास बजे, तीन बजकर पचास मिनट पर वह पहुंच गए, बस भोपाल पहुंच गई। तो कितना आंसर होगा? यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, D is the right option. तीन बजकर पचास मिनट पर बस भोपाल पहुंच गई। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दसवां क्वेश्चन, एक व्यक्ति ने एक बैंक से अस्सी हजार रुपए उधार लिए, बैंक ब्याज की दर तेरह प्रतिशत, समय तीन, कितनी राशि वापस करनी होगी? तो पहले तो साधारण ब्याज निकाल लेते हैं, फिर साधारण ब्याज में मूलधन जोड़ देंगे, उतनी राशि वापस करनी पड़ेगी। तो साधारण ब्याज क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। जल्दी से निकाल लेते हैं साधारण ब्याज। तो साधारण ब्याज कितना होगा, मूलधन कितना होगा अस्सी हजार, दर कितनी है तेरह, समय कितना है तीन बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी कि आठ सौ गुणा तीन तीन नौ तीन, तो कितना होगा जीरो जीरो नौ अट्ठे बहत्तर, हासिल लगा सात, आठ सोलह अट्ठे चौबीस, चौबीस और सात इकतीस, यानी इकतीस हजार दो सौ कितना हो गया साधारण ब्याज हो गया। लौटाएगा कितना, अस्सी हजार तो लौटाएगा लौटाएगा, इकतीस हजार दो सौ और लौटाएगा, तो अस्सी हजार में इकतीस हजार दो सौ, जीरो जीरो दो एक ग्यारह, यानी एक लाख ग्यारह हजार दो सौ। तो कौन सा ऑप्शन है? C option is the right option. एक लाख ग्यारह हजार दो सौ रुपये वो लौटाएगा, अस्सी हजार तो लौटाएगा लौटाएगा, इकतीस हजार दो सौ रुपये और लौटाएगा। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन, सेब के वजन में पचहत्तर परसेंट पानी है, 120 किलो सेब में पानी का वजन, तो 120 का पचहत्तर परसेंट निकाल लीजिए, बहुत आसान सा है। 120 का पिछहत्तर प्रतिशत का मतलब बटे सौ, पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चार से काटेंगे चार तिया बारह, यानी कि नब्बे किलोग्राम क्या है, पानी है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, नब्बे किलोग्राम आपका पानी होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बारहवां क्वेश्चन, दशमलव तुल्यांक बताना है, पांच दूनी दस यानी कि तेरह बटे पाँच, पाँच से काट लोगे पाँच दूनी दस और पाँच छक्का तीस, ये तो बहुत आसान है, दो दशमलव छः। D option is the right option. बहुत आसान सा क्वेश्चन था, दो दशमलव छः हमारा क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, किसी जिले की जनसंख्या पांच लाख है, हर साल एक दशमलव दो प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है, तो एक साल बाद जनसंख्या कितनी होगी? तो पांच लाख में पांच लाख का एक दशमलव दो प्रतिशत जोड़ दो। आइए जोड़ते हैं। जनसंख्या कितनी है? पांच लाख, इकाई पांच हजार, पचास हजार, पांच लाख। फिर क्या करें, पांच लाख में का एक दो चार पाँच जीरो, दो चार पाँच एक दशमलव दो प्रतिशत जोड़ दो, पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, पाँच एक दो तीन चार पाँच, बारह पंजे साठ और यानी कि छः हज़ार, पाँच लाख छः हज़ार, पाँच लाख छः हज़ार यानी कि ए ऑप्शन पाँच लाख और छः हज़ार। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? आप कहेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। कितनी जनसंख्या होगी? पाँच लाख छः हज़ार, एक दशमलव दो का मतलब छः प्रतिशत, बारह पंजे साठ यानी कि छः हज़ार की वृद्धि होगी, पाँच लाख छः हज़ार। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। चौदहवां क्वेश्चन, पांच आदमी एक काम को दस दिन में कर सकते हैं, तो उस काम को दो दिनों में समाप्त करने के लिए कितने और व्यक्तियों को लगाना चाहिए? तो देखते हैं दो दिनों में समाप्त करने के लिए कितने व्यक्ति चाहिए। तो देखिए पांच आदमी किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं? पांच आदमी किसी काम को दस दिन में कर सकते हैं, तो दो दिन में काम करने के लिए कितने व्यक्ति और चाहिए? दो को इधर निकालो, पांच गुणा दस बटे दो मैन, दो पंजे दस यानी कि पचम पच्चीस, यानी उसी काम को दो दिन में करने के लिए 25 आदमी चाहिए, 25 आदमियों की जरूरत है। कितने आदमियों की? 25। लेकिन हमारे पास पहले से कितने हैं? पांच है। पहले से कितने हमारे पास? पांच। तो कितने और आदमियों को और लगाना चाहिए? तो आप कहेंगे 20 आदमियों को और लगाना चाहिए। पांच आदमी तो पहले से ही है ना हमारे पास, ये पूछ रहा है कितने और आदमियों को और लगाना चाहिए, तो कुल कितने लगेंगे? 25, पांच तो है ही, अब कितने लगेंगे? 20 और चाहिए, यानी कि B option is the right option. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन, पांच संख्याओं का औसत 40 है, पहली चार संख्याओं का योग 170 है, तो पांचवी संख्या, तो कुछ नहीं करना है, पांच संख्याओं का योग कितना है तो आप देख लेते हैं, योग कैसे निकालेंगे। सिंपल मैंने आपको बताया था, औसत को पांच से गुणा कर लें, जीरो पांच का बीस, यानी कि पांच संख्याओं का योग 200 है, पहली चार संख्याओं का योग 170 है, तो पांचवी संख्या कितनी होगी? 270 माइनस 170, यानी कि कितनी होगी? 30 होगी। तो पांचवी संख्या कितनी होगी? 30 होगी। कुल नहीं करना, पांच संख्याओं का योग कितना होगा? 40 गुणा पांच दो सौ, चार संख्या का योग 170, तो पांचवी संख्या 200 माइनस 170 बराबर 30 हो गया। ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आइए सोलहवां क्वेश्चन करते हैं, हल निकालना है। इसका हल निकालेंगे तो यहां पर मैं आपको एक चीज बताऊं, यहां पर माइनस होगा, आई थिंक माइनस होगा, ठीक है, माइनस होगा। पैंतालीसवें का सोलहवां देखते हैं। तो आइए स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, आइए एक एक करके हल करते हैं। पहले इसको हल कर लेते हैं। तीन दूनी छः, सात बटे दो माइनस पाँच बटे चार, चार सात दूनी चौदह माइनस पाँच यानी कि नौ बटे चार। अब क्या करें, इसको हल कर दो, तो दो दूनी दो दूनी चार, पाँच बटे दो माइनस तीन बटे चार, तो चार दस माइनस तीन सात बटे चार। अब बीच में माइनस है, सात बटे चार में से नौ बटे चार घटा लो, तो सात बटे चार में से नौ बटे चार घटा लोगे तो कितना होगा, दस सात बटे चार माइनस के नौ बटे चार घटा लोगे तो कितना होगा, माइनस के दो बटे चार यानी कि एक बटे माइनस के एक बटे दो।
माइनस के एक बटे दो, नौ बटे चार तो नौ और सात सोलह चार, ठीक है, माइनस के एक बटे दो आएगा, ठीक है। अब क्या करें, पाँच में से माइनस माइनस के एक बटे दो जोड़ोगे तो कितना होगा, पाँच प्लस एक बटे दो यानी कि ग्यारह बटे दो, यानी कि पाँच सही एक बटे दो, पाँच सही एक बटे दो, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा, पाँच सही एक बटे दो, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। माइनस नहीं आएगा, इसमें कितना आएगा, प्लस आएगा, ठीक है, माइनस प्लस नहीं आएगा, माइनस आएगा, ठीक है, क्योंकि अगर प्लस हो जाता तो सात बटे चार, नौ बटे चार, सोलह बटे चार हो जाता, तो चार आंसर, पांच में से चार गया एक, एक तो ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है, तो पांच सही एक बटे दो। फिर से देख लेते हैं, तीन दूनी छः, सात बटे दो माइनस पाँच बटे चार, दो सात दूनी चौदह में से पाँच गया नौ बटे चार, तो दो सही पाँच बटे दो माइनस तीन बटे चार, दो दूनी चार दस माइनस तीन सात बटे चार, इसमें से घटाना है तो कितना होगा माइनस के एक बटे दो, ठीक है, तो कितना हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा पाँच सही एक बटे दो, ठीक है, तो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सत्रहवां क्वेश्चन, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है। प्रतिशत का जगह क्या लगाना है, एक बटे सौ, जीरो दशमलव जीरो एट प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब एक बटे सौ, पॉइंट हटाओ, दो के बाद जीरो लगाओ तो कितना होगा आठ एक दो तीन चार जीरो, यानी कि zero point zero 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 आठ, तीन बार जीरो, कहाँ है तीन बार जीरो, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। कितनी बार जीरो होंगे, zero point zero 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 आठ, यानी कि ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल सही होगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अठारहवां क्वेश्चन, सोलह व्यक्ति एक कार को चौदह दिनों में कर सकते हैं, उसी कार को आठ व्यक्ति कितने दिनों, वही formula M one D one बराबर एम टू डी टू, आइए लगा देते हैं। सोलह व्यक्ति किसी कार को कितने दिनों में करेंगे, चौदह दिनों में, तो उसी कार को, उसी कार को मतलब होता है डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू का मान कितना है, एक है। उसी कार को आठ व्यक्ति कितने दिनों में करेंगे, डी दिनों में करेंगे, तो सोलह गुणा चौदह बटे आठ बराबर डी, आठ से काटो आठ दूनी सोलह, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो कितने दिनों में करेंगे, अट्ठाईस दिनों में करेंगे। कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा, A is the right option, ठीक है, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उन्नीसवां क्वेश्चन, एक आयताकार प्लाट की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पांच अनुपात तीन है, इसका परिमाप अड़तालीस है, तो क्षेत्रफल क्या होगा? बहुत आसान सा है। पांच अनुपात तीन है तो लंबाई क्या मान लो, लंबाई है फाइव एक्स, चौड़ाई कितनी मान लो, चौड़ाई आप मान लो तीन एक्स। परिमाप कितना होता है, दो लंबाई प्लस चौड़ाई, कितना दे रखा है अड़तालीस, दो से काटोगे तो कितना आएगा चौबीस। तो लंबाई कितनी है पाँच एक्स, चौड़ाई कितनी है तीन एक्स, और इसका योग कितना दे रखा है चौबीस। आठ एक्स बराबर चौबीस, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा तीन। तो लंबाई कितनी हो जाएगी पाँच गुणा तीन यानी कि पंद्रह, और चौड़ाई कितनी हो जाएगी तीन गुणा तीन यानी कि नौ। अब कितना होगा, क्षेत्रफल निकालना है। क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, तो क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। पंद्रह गुणा नौ, पाँच ने पैंतालीस हासिल लगा चार, नौ चार तेरह, एक सौ पैंतीस, यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा, आप कहेंगे डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, D is the right option. क्षेत्रफल कितना होगा वर्ग मीटर में, 135 वर्ग मीटर, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की, बीसवां क्वेश्चन क्या बताना है, बारह सौ अस्सी के अभाज्य गुणनफल। आइए निकाल देते हैं बारह सौ अस्सी की, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। बारह सौ अस्सी, दो छंग बारह, दो छक आठ, जीरो, दो तिया छः, दो दूनी चार, जीरो, सोलह, एक सौ साठ, अस्सी, चालीस, बीस, दस, पाँच, एक। तो दो कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार दो है, पाँच बार एक है। तो देख लेते हैं, एक दो तीन चार, ये तो नहीं होगा, एक दो तीन चार पाँच छः ये भी नहीं होगा, एक दो तीन चार पाँच छः ये भी पाँच दो बार है, ये तो हैगा नहीं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, हाँ ये होगा, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। D is the right option. कौन सा ऑप्शन होगा, D is the right option. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट ये थे आज के हमारे 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आशा करता हूं इनका हल आपको समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर से आपके लिए 20 क्वेश्चन लेकर उपस्थित होऊंगा। तब तक इजाजत दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।